Kids, welcome to Bal Govindam Learning App. Today's our subject is English use of we are, जो कि हमने लास्ट टाइम बुक में भी करवाया था। Use of we are, we are का मतलब होता है हम, हम क्या करते हैं वो हमें यहाँ पे सेंटेंसेस लिखने हैं। सो, सबसे पहली पिक्चर है बॉयज़ क्या कर रहे हैं, प्ले कर रहे हैं। एक से ज़्यादा हो तो हमें यहाँ पे वी और आर लिखना है। सो, फर्स्ट हम लिखेंगे V W E V A R E R we are playing. Playing मतलब खेलना, P L A Y I N G playing, full stop. We are को हम अंडरलाइन करेंगे। नेक्स्ट पिक्चर किसकी है? बॉयज़ क्या कर रहे हैं? बॉयज़ कर रहे हैं डांसिंग, तो हम लिखेंगे W E V A R E R we are D A N C I N G dancing, full stop. We are को हम अंडरलाइन करेंगे, we are dancing. Next picture किसकी है? क्या कर रहे हैं? स्लीपिंग कर रहे हैं। सोने को हम स्लीपिंग बोलते हैं, तो हम लिखेंगे W E V A R E R S L double E P I N G sleeping. Sleeping मतलब सोना। वी आर स्लीपिंग, हम सो रहे हैं। अब नेक्स्ट पिक्चर किसकी है? बॉयज़ क्या कर रहे हैं? बॉयज़ जंपिंग कर रहे हैं। सो, हम क्या लिखेंगे? W E V A R E R J U M P I N G full stop. Jumping और वी आर को हम अंडरलाइन करेंगे। अब नेक्स्ट पिक्चर किसकी है? नेक्स्ट पिक्चर है बॉयज़ क्या कर रहे हैं? लॉफिंग। लॉफिंग मतलब हंसना, तो हम क्या लिखेंगे? W E V A R E R L A U G H I N G laughing, full stop. We are को हम अंडरलाइन करेंगे, we are laughing. Last picture है ईटिंग की। बॉयज़ क्या कर रहे हैं? खा रहे हैं। खाने को क्या बोलते हैं? ईटिंग। तो हम लिखेंगे W E V A R E R we are E A T I N G eating full stop we are eating. We are को हम अंडरलाइन करेंगे। फिर से आया, मैं आपको फिर से बहुत बता रही हूँ। आज का टॉपिक है use of we are. We are मतलब हम हम क्या कर रहे हैं ये हम बताएंगे। बॉयज़ की पिक्चर है, बॉयज़ खेल रहे हैं। खेलने को हम बोलते हैं playing. We are playing, we are dancing, we are sleeping, we are jumping. J के ऊपर ऐसे डॉट लगाना है। We are laughing and last है we are eating. You have to write like this. इसी तरह से आपको अच्छे से थ्री और टू लाइन में लिखना है। Thank you.